हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम प्रभात कुमार है और मैं आपको अपने चैनल Shuprabhat87 पर आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग लेसन नंबर 16 पढ़ने वाले हैं, क्लास 6 की न्यू बुक है और इसका आज हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे, जिस क्वेश्चन, जिस लेसन का नाम द काइंड prince है, दयालु राजकुमार। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बिना देरी करते हुए देखते हैं कि इनके क्वेश्चन क्या दिए गए हैं और उनको करना कैसे है। फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नंबर 2 का जो क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं, नंबर बी वाला क्वेश्चन, वो ये है कि what were the name of Siddharth parents, Siddharth के माता-पिता का नाम क्या था। तो एक बात मैं बताना चाहूँ, अकॉर्डिंग टू द लेसन इसमें सिद्धार्थ के माता-पिता का नाम नहीं दिया हुआ है, ठीक ना। तो सिद्धार्थ के माता-पिता का नाम नहीं दिया हुआ है, इसलिए मैं अनवेल हूँ, असमर्थ हूँ इस क्वेश्चन का आंसर दे पाने में। हालांकि कुछ लोग अगर ये सोचते हैं कि हम लोग ये लिख सकते हैं कि सिद्धार्थ पेरेंट्स वाज, यहाँ पर देखिए Suddhodana and his mother was queen of, यहाँ पर अगर कुछ लोग ये लिखें सिद्धार्थ पेरेंट्स वर द, यहाँ पर king Suddhodana and mother was queen, uh, Mahamaya, तो ये उनकी बात है, वो लोग चाहे तो लिख सकते हैं ऐसा, पर ये उनके माता-पिता का नाम नहीं है, ये उनके पोजीशन और उनके राज दरबार। यहाँ पर जो किंग सुबधाना की बात की जा रही है, वो एक सुबधाना एक क्षेत्र था जहाँ के वो राजा थे और जो उनकी माता क्वीन महामाया की वो रानी थी। तो ये उनका नाम नहीं है, ये वो कहाँ के राजा और रानी थे ये बताया गया है। तो फ्रेंड्स, यही बात मैं बताना चाहता हूँ इस, अ, क्वेश्चन नंबर 2 में। तो बाकी क्वेश्चन मैं कराया हूँ, वो उसको चलिए चल करके देख लेते हैं। जो दूसरा, जो पहला क्वेश्चन है वो ये है कि where was Siddharth born, Siddharth का जन्म कहाँ हुआ था। यहाँ पर देखिए friend, Siddharth was born in Kapilvastu, Siddharth का जन्म कपिलवस्तु में हुआ था। Siddharth was born in Kapilvastu, ठीक है। तो ये जो आंसर आप लोग को दिखाई दे रहा है ये ए वाला का आंसर है, आप लोग इसको लिख सकते हैं, ठीक। अब चलिए क्वेश्चन नंबर डी सी को देखते हैं। जो क्वेश्चन नंबर सी है वो ये है कि why was Siddharth not happy though he live in a beautiful place, palace. Siddharth क्यों नहीं खुश थे, सिद्धार्थ, सिद्धार्थ खुश क्यों नहीं रहते थे, जबकि वह एक सुंदर से, वह एक महल में भी रहते थे, सुंदर से महल में रहते थे, तो वो खुश क्यों नहीं रहते थे। तो इसका आंसर चलिए देखते हैं। तो जो आंसर नंबर सी का आंसर है वो ये है कि Siddharth love natural beauty, Siddharth प्राकृतिक सुंदर, सौं-, सुंदरता को प्यार करते थे। ही लव्ड ट्रीज, वह पेड़ों को प्यार करते थे। फ्लावर्स, फलों को, चिड़ियाओं को, इंस्टेड कीट पतंगों को, जानवरों को प्यार करते थे। Therefore he was not happy inside inside even a beautiful palace. इसीलिए वह एक सुंदर पैलेस में, पैलेस के अंदर जो है रहना पसंद नहीं करते थे। वह सुंदर, वह प्रकृति की सौंदर्यता को प्यार करते थे, ना कि मानव निर्मित चीज़ों को प्यार करते थे। इसीलिए जो है वो घर में रहना नहीं चाहते थे, वह अप्रसन्न रहते थे, खुश नहीं रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि हु शॉट स्वान, स्वान यानी हंस को किसने मारा? तो हम लोग जानते हैं कि हंस को जो है उनके कजिन देवदत्त ने मारा था। तो इसको आंसर में हम लोग कैसे लिखेंगे वो भी चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो आंसर है वो ये है कि देवदत्त शॉट द स्वान, हंस को देवदत्त ने मारा, हुआ सिद्धार्थ कजिन, जो सिद्धार्थ का कजिन था, जो सिद्धार्थ का चचेरा भाई था। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि what did Siddharth do to save the swan, swan को बचाने के लिए, हंस को बचाने के लिए सिद्धार्थ ने क्या किया? तो सबसे पहले सिद्धार्थ ने क्या किया उस हंस को बचाने के लिए, वही इसमें लिखा गया है, Siddharth pulled pulled the arrow out of it. Siddharth ने उसके शरीर से जो है तीर, तीर को बाहर निकाला, वॉश द वाउंड, और उस जख्म को धोया, and gave it to drink water, और इसे पीने के लिए पानी दिया। उस बेचारे जानवर यानी जो हंस था, जो चिड़िया थी, उसको जो है पानी पीने के लिए दे दिया। तो इस प्रकार जो है उन्होंने उसकी जान बचाई। अगला और आखिरी देखिए यहाँ पर यह है कि what was judgement of the king, राजा का न्याय क्या था या राजा ने कौन सा न्याय सुनाया। तो चलिए इसके आखिरी क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। यहाँ देखिए friends, he gave the judgement, उन्होंने निर्णय सुनाया दैट की द द बर्ड, यहाँ पर डर्ड हो गया गलती से, बर्ड है B I R D, the bird did not belong to Devdutt as he had shot it. जो चिड़िया है वो बिलोंग की, वो देवदत्त की नहीं हो सकती क्योंकि उन्होंने इसे मारा है। It rightly belong to Siddharth as he had to saved it. इस पर जो है पूरा पूरा सिद्धार्थ का अधिकार है क्योंकि उन्होंने इसे बचाया है। तो उनका जो न्याय था वो ये था कि देवदत्त यह तुम्हारा हंस नहीं हो सकता, इस पर तुम्हारा अधिकार नहीं है क्योंकि तुमने इसे मारा है, और यह देवदत्त का आ, हंस है क्योंकि देवदत्त ने इसे बचाया है। जैसा कि हम लोगों ने लास्ट में पढ़ा भी था कि मारने वाले से बड़ा बचाने वाला होता है, मारने वाले से बड़ा हमेशा बचाने वाला होता है। तो राजा ने इस बात को ध्यान में रखते हुए ये जजमेंट सुनाया, ये निर्णय सुनाया।
यहाँ पर कुछ दिए गए हैं जिनको किसने किसने कहा उसी को जो है हम लोग को आइडेंटिफाई करना है। आई सॉर्ट इट ये देवदत्त ने कहा था। I am brave ये भी देवदत्त ने कहा था। You should you should be king sorry you should be kind to birds and animal इसको जो है सिद्धार्थ ने कहा था, ठीक है? नेक्स्ट जो है गिव मी टू स्वाम मुझे हंस दे दो, ये जो है देवदत्त ने कहा था। तो आप लोग देवदत्त भर लेंगे यहाँ पर। I will not give you this word ये सिद्धार्थ ने कहा था तो आप इस कोष्टक में सिद्धार्थ भरेंगे। It is Siddharth brother as he had saved it last वाला यहाँ पर किंग भरा जाएगा कि किंग ने ही इसे कहा था कि यह सिद्धार्थ का बर्ड है और सिद्धार्थ ने इसको बचाया, इसलिए यह सिद्धार्थ की चिड़िया होगी। तो लास्ट में आप लोग क्वेश्चन इस बॉक्स में आप लोग को सिर्फ सिर्फ भर देना है। जैसे यहाँ पर सिद्धार्थ भरा गया है, सॉरी देवदत्त भरा गया है, उसके नीचे जो है I am brave, तो उसके नीचे जो है भी देवदत्त ही भरना है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो अपोजिट वर्ड लिखना है, जैसे यहाँ पर ब्रेव का क्रॉड लिखा गया है, ब्यूटीफुल का अगली होगा। यहाँ पर देखिए ब्यूटीफुल का अगली, ये टू नंबर में भर लेंगे आप लोग। नेचुरल का जो है आप लोग को मैं बता दूं, आर्टिफिशियल यहाँ पर आप लोग को दिखाई दे रहा है, थ्री नंबर वाला में भरा जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर देखिए पॉलिट जो आप लोग को दिखाई दे रहा है, इसको आप लोग इन पॉलिट में जो है इम्पॉलिट फोर नंबर में आप लोग भर लेंगे। रेगुलर का जो है इरेगुलर फाइव यानी ई में भरा जाएगा। लव का जो है आप लोग को जानते ही हैं हेट में भरा जाएगा, ये सिक्स नंबर वाला है। तो यहाँ पर जो है आप लव के सामने हेट, रेगुलर के जगह इरेगुलर, इसी के सामने जो जितनी भी चीज़ें हैं वो लिख लेंगे आप लोग। तो I hope कि ये जो लेसन है, ये जो वीडियो है आप लोग को काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा, इसमें किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में इसके आखिरी लेसन में। मुझे उम्मीद है कि इधर नीचे की सभी चीज़ों को आप लोग को समझ समझ में आया होगा। और एक और बात मैं बता दूं कि सभी अब तक के लेसन वन से लेकर के लेसन सिक्सटीन तक का मैंने सभी हिंदी अनुवाद अपलोड कर दिया है, उनके क्वेश्चन आंसर को अपलोड कर दिया है। और अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के रेनबो क्लास सिक्स का न्यू बुक का आप फोल्डर क्लिक करेंगे और वहाँ से सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। तो मिल मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।